Hello friends, myself Dr. B. M. Singh, associate professor. Friends, मैं आज आपको homeostasis के बारे में बताऊंगा। Homeostasis शब्द जो है वो Walter Cannon ने स्वनियंत्रित क्रियाओं के लिए दिया था। स्वनियंत्रित क्रियाओं के संचालन और जैविक तंत्र में संस्थापन की अवस्था कहा जाता है। ये सभी जीवों की वह क्षमता होती है जिसमें फिजियोलॉजिकल एक्टिविटीज़ को कंट्रोल किया जाता है। जैसे कि इस चित्र में समझाया गया है कि एक्सटर्नल environment में कितना फ्लक्चुएशन होता है और उसके बाद में फिर वो प्लाज्मा में आकर के कितना कम हो जाता है, फिर इंटरसेलुलर फ्लूइड में आकर के और कम हो जाता है और इंट्रासेलुलर फ्लूइड में आकर के सबसे कम हो जाता है। इस प्रकार से बाहर से चल कर के जो फ्लक्चुएशन है वो अंदर बॉडी के अंदर आकर के इतना कम होता चला जाता है जिससे वो उसके बाद जीवों के शरीर का आंतरिक वातावरण अनुकूलतम स्तर पर ऑप्टिमम बना रहे, इसके लिए physiological equilibrium होता है और इससे levels of organization, her level of organization पे काम करता है ये। इस, ये कुछ तो प्रक्रियाएं इतनी जटिल होती हैं कि इनको अभी तक ये नहीं समझा जा सका कि, अ, जैसे कि कोशिका विभाजन क्यों और कैसे आरंभ होता है और, अम, कब आरंभ होता है और कौन से ऊतक के लिए कौन सी कोशिकाएं बनती हैं। फिर भी जंतु और पौधों के शरीर के लिए विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं और वे सभी प्राणी के, अ, प्राणी स्तर पर सभी homeostasis बनाए रखने में, अ, सहायता प्रदान करती हैं और उसको चिरायु बनाने में हेल्प करती हैं। कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि थोड़ा सा संक्रमण हो जाने पर शरीर में कट लग जाने पर शरीर विचलित हो जाता है, लेकिन उस घाव भरने के लिए हमारे शरीर में स्वतः एक सिस्टम पाया जाता है जिसे डिफेंस सिस्टम, इम्यूनिटी सिस्टम कहते हैं, और कुछ समय बाद में वो घाव भरने के बाद नॉर्मल हो जाता है। इसी प्रकार से कठोर शारीरिक श्रम करने के बाद में जो पसीना निकलता है उस पसीने से बॉडी का टेम्परेचर एकदम बढ़ जाता है और जब पसीना वाष्पीकृत होता है तो वापस वो टेम्परेचर कम हो जाता है। इसी प्रकार से इस चित्र के द्वारा बताया गया कि स्टिमुलस किस प्रकार से सेंसर और कंट्रोल करके इफेक्टर को, अ, नेगेटिव फीडबैक के द्वारा इसको स्टिमुलस को कंट्रोल करता है। शरीर में बॉडी टेम्परेचर 37 डिग्री बनाए रखने के लिए, अ, नर्व्स और नर्व एंडिंग थर्मोरेगुलेटरी सेंटर को स्टिमुलेट करती हैं, जहां से स्वेट ग्लैंड कंट्रोल होती है, स्वेट ग्लैंड से फिर टेम्परेचर कंट्रोल होता है। हमारे हृदय गति की सामान्य दर 72 प्रति मिनट होती है। जब हम तेज दौड़ते हैं तो ये हृदय गति बढ़ जाती है, इससे, अ, ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ जाता है और हमारे ऊतक जो है ज़्यादा भोजन की अधिक मांग करने लगते हैं और उनकी पूर्ति होने के बाद में स्वतः वो नॉर्मल हो जाते हैं। इसी प्रकार से जब हम अंधेरे कमरे में प्रवेश करते हैं तो कुछ क्षण के लिए हमारी आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है और ये अंधेरा धीरे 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 फिर हमें साफ दिखाई देने लगता है। ये किस कारण होता है? ये एक रोडोप्सिन वर्णक के कारण होता है, जो हमारे आँखों में पाया जाता है। इसी प्रकार से शरीर की अधिकतर जो संस्थापन क्रियाएँ हैं वो फीडबैक सिस्टम के आधार पर चलती हैं। जैसे इसमें नेगेटिव और पॉजिटिव फीडबैक इस प्रकार से दिए गए हैं। अगर नेगेटिव फीडबैक है तो उसको तुरंत बंद कर दिया जाता है, अगर पॉजिटिव फीडबैक है तो उसको बार बार रिसीव करने के लिए स्टिमुलेट किया जाता है। इसी प्रकार जैसे हमारे शरीर के अंदर पानी की कितनी मात्रा रखनी है, कितनी मात्रा बाहर निकालनी है, ये कंट्रोल करता है हमारे हाइपोथैलेमस के द्वारा। हाइपोथैलेमस कंट्रोल करता है पिट्यूटरी ग्लैंड को, जो एडीएच हार्मोन स्रावित करती है। एडीएच हार्मोन की अधिक शीघ्रता से, अधिक श्रावणता से मूत्र गाढ़ा हो जाता है, यानी कि मूत्र में से पानी को वापस खींच लिया जाता है, रीअब्जॉर्ब कर लिया जाता है, और उसकी कमी से पानी मूत्र पतला हो जाता है, यानी शरीर का जो अत्यधिक पानी है वो बाहर चला जाता है। इस प्रकार से ये इस चित्र के द्वारा समझाया गया है homeostasis किस प्रकार कंट्रोल होता है। वाटर लेवल अगर बढ़ता है तो कैसे पिट्यूटरी ग्लैंड उसको कंट्रोल करती है, और यदि घटता है तो किस प्रकार से उसको कंट्रोल करती है। थर्मोरेगुलेशन, जैसे कोल्ड ब्लडेड एनिमल हैं, फिश है, एम्फीबियन है, रेप्टाइल्स हैं, इनके अंदर एक्टोथर्म्स एनिमल होते हैं। इनमें शरीर अपने तापमान को नियंत्रित करने के लिए वातावरण से अपने ताप, अपनी बॉडी को टेम्परेचर को कंट्रोल करते हैं। और इसके विपरीत दूसरे जो बर्ड और मैमल्स यानी होम्योथर्म्स हैं या वार्म ब्लडेड एनिमल हैं, वो अपने शरीर का तापमान स्थिर बनाए रखने के लिए वो विभिन्न प्रकार के उपाय करते हैं। जैसे कि उनके अधिचर्म की त्वचा में वसा का स्तर पाया जाता है, बालों का फर पाया जाता है, पंखों का स्तर पाया जाता है, इस प्रकार के उपाय पाए जाते हैं। इसी प्रकार जब तेज ठंड पड़ती है तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, और जब गर्मी पड़ती है तो हमारी जो रुधिर नलिकाएँ हैं वो शिथिल हो जाती हैं और और शरीर की गर्मी को बाहर स्रावित करने का काम करती हैं। Thank you.